टीवी और बॉलिवूड जगत का मशूर नाम रही सनकान आज भले ही आक्टिंग की दुनिया को हमीशा के लिए अलविता कह चुकी है लेकिन ये अभिनेत रियाज भी अपनी लाइफ को लेकर ना काफिस सुर्ख्यों में च्छाई रहती है जहां हाल ही में इन्होंने मौलवी मुफ्तियनस से शादी करके खुद को चर्चाओं में शामिल कर लिया है जहां लोगों ने इनके शादी के तस्वीरों को जम कर वाइरल किया जिनमें ये बेहत खुबसूरत नजर आ रही थी जिनका सारा कसारा श्रे जाता है इनकी खुबसूरत ड्रेस और ज्वलरी को किन दोस्तों कि आप ये जानते हैं कि इनकी वेडिंग आउटफिट और ज्वलरी जतनी ज़ाबा खुबसूरत है न उससे कही ज़्याबा एक्सपेंसिव है जिनकी कीमत जिसने भी सुनी है वो इनसान दंग रह गया तो अगर आप भी सनाखान की वेडिंग आउटफिट और ज्वलरी की कीमत से वाकिफ होना चाते हैं तो हमारे आज किस वीडियो के आंतिता का बने रहिएगा हमारे साथ और साथी साथ सनाखान के लिए इस वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल ना भूले 20 नवंबर 2020 जी हाँ दोस्तों यही वो तारीक है जब बॉलिवुट की मशूर अधकारा और आक्ट्रिस सनाखान ने अतना घर हमेशा के लिए बसाने का फैसला किया और मुफ्ति अनस सयद से शादी की जो की एक गुजरात बेस्ट बिजनसमैन है जिन से इनके मुलाकात एजाज खान द्वारा कराई गई थी वही अगर बात करें इन दोनों की विडिंग आउटफिट के बारे में तो आपको बता दें कि इन दोनों की जो तस्वीरे वाइरल हो रही है उन में से कुछ तस्वीरे इनके रिसेप्शन के भी है जिसमें सना खान वाइट कलर के गाउन में नज़रा रही है तो वहीं इनके पती सफेद कुर्ते पजामे में नज़रा रही है वहीं दूसरी तस्वीरे इनके निकाह वाली दिन की हैं जिसमें सनाखान लाल रंग के इन लहंगे में नजर आ रही हैं जिसके उपर कई महीनों तक हाथ की कारिगरी की गई थी जो इसकी खूबसूरती को और कीमत को काफी बढ़ा देता है जहां इस खूबसूरत लहंगे की कीमत 5 लाख रुपए बताई जा रही है जिसे इंडिया की टॉप डिजाइनर में से एक पूनम कोचर ने डिजाइन किया है और इनके इस एक्सपेंसिव लहंगे के अलावा जो स इसे डिजाइनर राम भाजो ने डिजाइन किया है बता दें कि इनकी ये खूबसूरत ज्वैलरी और लहंगा इनके ससुराल वालू के तरफ से इने शगुन के तोर पर दिया गया था तो दोस्तों आपको सना खान का ये लूग का खिरकार कैसा लगा आप हमें अपने राइ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और साथ ही अक्टिंग के दुनिया से जुड़ी ऐसी तमाम मज़दार खबरों को देखने और जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें